So dear students, now we will start the question number second, first part. और फर्स्ट पार्ट में हमें एंगल कौन सा ड्रॉ करना है? Angle of 30 degree, angle of 30 degree. अब 30 डिग्री एंगल क्या, हमने एंगल कौन कौन से किए हैं अभी तक? Angle of 60 degree and angle of 120 degree, क्योंकि जो हमारी फर्स्ट आर्क है वो एंगल कौन सा ड्रॉ करती है? 60 डिग्री। अब 30 डिग्री क्या होता है? 60 डिग्री का क्या होता है? हाफ होता है। तो it means when we will draw the angle of 30 degree तो we will require the angle of 60 degree. जब तक हम एंगल 60 डिग्री ड्रॉ नहीं करेंगे बेटा compass से, तब तक हमारा जो एंगल 30 डिग्री है वो ड्रॉ नहीं होगा। सो फर्स्ट जो वर्क है हमारा, हमें क्या करना है? एंगल ऑफ 60 डिग्री का ड्रॉ करना है with the help of compass. Any of the angle, हम compass से बेटा कोई भी एंगल ड्रॉ करते हैं तो 60 डिग्री का एंगल तो ड्रॉ करना ही है करना आपको, इट इज़ मस्ट। सो हमने रे ड्रॉ की, for example the name of that ray is L M. ये जो रे है हमने इसको नेम दिया L M. Now 60 degree का एंगल ड्रॉ, ड्रॉ करने के लिए हमें क्या करना है? नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट जो स्टेप वो क्या है? Open, put the compass on the L point और open the compass with any radius and draw an arc. एक आर्क ड्रॉ करनी है, ड्रॉ की एक आर्क, और जो एल एम जो रे है इसको जहाँ पे कट कर टच कर रहा है, फॉर एग्जांपल ये जो हमारा पॉइंट है ये क्या है? ओ, इसको टच किया इसने ओ पॉइंट पे। Now with the same radius, जितनी रेडियस हमारी पहले थी, जितनी रेडियस से हमने ये आर्क लगाई थी, उतनी ही रेडियस के साथ हम ओ पॉइंट पे हमारा compass पुट करेंगे। Now O as centre and cut it. अब जो हमारा ये कट किया है, फॉर एग्जांपल हमने इसको नेम दिया एस, ये जो पॉइंट है ये क्या है हमारा एस। अब हमें एंगल कित कौन सा ड्रॉ करना है? 30 डिग्री। तो 30 डिग्री जो हमारा है वो परमस, लेकिन हमने एंगल कौन सा ड्रॉ किया अभी? 60 डिग्री। तो 60 डिग्री तो हमारा परमानेंट एंगल नहीं है, इसकी तो हमें रिक्वायरमेंट थी, यानी कि 30 डिग्री के एंगल तक पहुंचने के लिए हमें 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ करना पड़ा। तो ये हमारा फेयर एंगल नहीं है, तो इस एंगल को जो हमने ये एंगल ड्रॉ किया है ये हमारा फेयर एंगल नहीं है, तो हम फेयर लाइन ड्रॉ नहीं करेंगे, हम इसके लिए डॉटेड लाइन ड्रॉ कर देते हैं। और जो ये एंगल है हमारा, ये कौन सा है, ये हमारा 60 डिग्री को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये जो आर्क है, हमें एंगल ड्रॉ करना है 30 डिग्री। तो 30 डिग्री क्या है, 60 डिग्री का हाफ होता है। तो अब 60 डिग्री जो एंगल है इसका हम हाफ कैसे करेंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे, put the compass on the O point, और जो ओ से एस तक यानी कि यहाँ तक की जो रेडियस है, चाहे तो आप इतना compass भी ओपन कर सकते हो या इस रेडियस के मोर देन हाफ, जितनी हाफ दिखाई दे रही है हमें उससे थोड़ा सा ज़्यादा हम compass ओपन करेंगे। Open the compass more than half, कि इसके हाफ से ज़्यादा ओपन किया। Now put the compass on O point, O point पे रखा। Now mark and arc, यहाँ से हमने एक आर्क मार्क की। अब जितना compass अभी हमने करंट में ओपन किया हुआ है उतना ही compass ओपन किए हुए हमें एस पॉइंट पे अपना compass रखना है। Now cut the previous arc, जो हमारी पहले वाली आर्क थी जो हमने ओ पॉइंट को सेंटर मान के कट किया, आर्क ड्रॉ की थी, उसको अब एस पॉइंट पे रख के हमने क्या करना है, इसको कट करना है। और जहाँ पे इसने कट किया, ये जो जॉइंट हुए हैं दोनों पॉइंट्स आपस में मिले हैं, ये हमारा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, इसका हाफ। तो अब हमें इन दोनों को जॉइंट कर देना है, और तो इन दोनों को जॉइंट करेंगे तो ये एंगल क्या हो जाएगा, क्योंकि ये क्या हो गया, इस एंगल का हाफ हो गया, और ये एंगल कितने का था, 60 डिग्री का था, तो 60 डिग्री का जो एंगल है उसका हाफ बेटा क्या हो जाएगा हमारा 30 डिग्री। तो जो यहाँ पे जो कट किया है, ये जॉइंट किया, फॉर एग्जांपल हमने इसको नेम दिया टी, तो जो हमारा टी एल एम है वो हमारा एंगल है 30 डिग्री, कि 30 डिग्री एंगल इधर है और 30 डिग्री एंगल इधर है। Okay, so 60 degree, 30 degree angle draw करने के लिए हम पहले क्या करेंगे बेटा, पहले हम एक रे ड्रॉ करेंगे और रे, उस रे पे हम पहले 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ करेंगे। 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ करने के बाद अब हमारी जो ये रेडियस है, इस रेडियस यानी कि ये जो आर्क है यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है उसके मोर देन हाफ यानी कि आधे से थोड़ा सा ज़्यादा हम compass ओपन करेंगे और एक बार पी ओ को सेंटर मान के यहाँ से एक आर्क लगाएंगे, एक बार एस पॉइंट को सेंटर यानी कि 60 डिग्री वाली जो आर्क है इसको सेंटर मान के फिर उतनी ही रेडियस के साथ यहाँ से हम आर्क लगाएंगे और जहाँ पे इन दोनों ने कट किया, टच किया, ये जो मीटिंग पॉइंट है इन दोनों को हम जॉइन कर देंगे। तो ये जो एंगल होगा ये क्या होगा, 30 डिग्री। अंडरस्टैंड?